कुंभ राशि, अद्भुत देवी के चरण आपके घर पड़ने वाले हैं। अब खुशियों का ठिकाना नहीं होगा। Namaskar dosto, जय भोलेनाथ। दोस्तों 25 मई से लेकर 31 मई यानी कि इन आखिरी दिनों में कुंभ राशि का राशिफल कैसा रहेगा, आज इस वीडियो के माध्यम से विस्तार से बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में। दोस्तों इन दिनों आपका पूरा भाग्य ही बदल जाएगा। आप पूरे जोश में नजर आ रहे हैं। आप अपने सभी कामों को पूरे जोश के साथ हल करेंगे। दोस्तों के साथ बढ़िया तालमेल बने रहेंगे। इनकम में बढ़ोतरी होने की प्रबल संभावना बन रही है। मानसिक तनाव भी कम होगा। घर परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा। विवाह योग्य लोगों की शादी पक्की हो सकती है। वाहन सुख की प्राप्ति होगी। प्रेम जीवन में आपको शुभ नतीजे हासिल होंगे। सामान्य राशिफल की बात करें तो अचानक धन लाभ के अच्छे योग बन रहे हैं। दिन आपके लिए शुभ फल देने वाला रहेगा। आपको जिन मुश्किल परिस्थितियों का सामना करना पड़ रहा है वह परिस्थितियां आगे जाकर आपके लिए भाग्यशाली सिद्ध हो सकती हैं। आप में उत्साह और ऊर्जा की कोई कमी नहीं होगी। आपका आत्मविश्वास ही बहुत ही अधिक बढ़ा हुआ होगा। सभी लोगों के साथ आप अपना तालमेल बिठाने में सफल भी रहेंगे, लेकिन किसी से टकराव मोल ना लीजिएगा। अपने उच्च अधिकारियों के साथ व्यवहार में सावधानी बरतें। सामूहिक कार्यों में आपको अच्छी खासी सफलता मिल सकती है। कामकाज की स्थिति में सुधार के योग बन रहे हैं। अगर कुछ समय पहले आपने अधिक मेहनत की है तो इसका फल आपको जरूर मिल सकता है। इसके साथ ही किस्मत का भी आपको साथ रहेगा और आपके काम भी पूरे होंगे। आपकी सभी योजनाएं आपकी किस्मत से पूरा हो सकती हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कौन से बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में। धन को लेकर स्थिति सामान्य रहने वाली है। आपको अपने खर्चों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। जहां जरूरत हो वहीं पर पैसा खर्च कीजिएगा। स्वास्थ्य नरम गरम रहेगा। शादीशुदा लोगों का जीवन मधुर होने वाला है। जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। इस राशि के लोग यदि कोई नया बिजनेस करना चाहते हैं तो घर के बड़े बुजुर्गों का या फिर अनुभवी लोगों की सलाह अवश्य लीजिएगा। इससे आपको फायदा मिलने की अधिक संभावना बन रही है। भाग्य से ज़्यादा आप अपने कर्म पर भरोसा रखिएगा। आप मेहनत करेंगे तो सब कुछ हासिल भी कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं आपका धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। लोगों की नज़रें आप पर ही है, इसलिए थोड़ा सा सतर्क रहेगा। आपकी केयर टेकर या फिर माँ की तरह की स्त्री को आपकी सहायता की आवश्यकता पड़ सकती है। प्राकृतिक कृषि या फिर मिट्टी से संबंधित कामों में दिलचस्प दिखाएंगे।
अभी वाहन खरीदते समय सावधान रहेगा। आनंद और उत्तेजना वो है जिन्हें इस समय आप चाहते हैं और जिनकी आप तलाश कर रहे हैं। अगर आप सिंगल है तो इसका मतलब यह नहीं कि आप किसी रिश्ते में बंधना नहीं चाहते। दूसरों की मदद करें और समय पर पड़ने पर उनकी सहायता भी मांगेगा। उत्साह के बिना कुछ भी अच्छा हासिल नहीं किया जा सकता। करियर राशिफल की बात करें तो आप मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं हैं, फिर भी चुनौतीपूर्ण स्थिति में सफल रहेंगे। ऐसा लग रहा है कि आजकल आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं और आपको अपनी मेहनत का फल जरूर मिलेगा। अपनी मेहनत से आप अपनी तनावपूर्ण परिस्थिति पर विजय पा सकते हैं। लव राशिफल की बात करें तो इस समय आपका दिल आपके बस में नहीं है और आप लगातार किसी स्पेशल के प्रति आकर्षित हो रहे हैं। अभी आपकी इच्छा शांति से अपनी भावनाओं का इजहार करने और चीज़ों को खास बनाने की है। बस घरेलू मामलों या फिर माँ के स्वास्थ्य को लेकर सचेत रहेगा। आप अपने प्रेम संबंधों में रोमांच और मोहब्बत की तलाश करेंगे। अपने सोलमेट से प्रेम भरा आलिंगन पाने के लिए संभावना बन रही है। अकेले लोग साथी की चाह में परेशान हो सकते हैं। जीवन को रोमांचक बनाने के लिए अपने स्वीटों के साथ छुट्टियों पर जाएं और पूरी दुनिया का आनंद हाथों में हाथ डाल कर लीजिएगा। और क्या चाहिए? तो चलिए अब बात करते हैं आपका स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। जिन्हें भी ब्लड प्रेशर या फिर मधुमेह की शिकायत है उन्हें अपनी सेहत के लिए सावधान रहना होगा। ध्यान रहे आप वही भोजन खाएं जो आपके लिए उचित है और व्यायाम भी करें। कोशिश करें कि तनाव ज़्यादा ना ले। योग और ध्यान केंद्रित करने जैसी प्रतिक्रिया अवश्य करेगा, इससे आप एकदम फिट रहेंगे। दोस्तों अब बात करते हैं कि सोए हुए भाग्य को जगाने के लिए हमें लहसुन के कौन से टोटके अपनाना है उसके बारे में जानते हैं। दोस्तों अक्सर देखने को मिलता है कि कोई इंसान कड़ी मेहनत के बावजूद भी सफल नहीं पाता जिसका वह हकदार है। ऐसे में आपको ज़रूरी होती है उन उपायों की जो आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करे। ऐसे में लहसुन का बहुत महत्व है। भारतीय रसोई में लहसुन का बहुत इस्तेमाल किया जाता है जो भोजन के स्वाद को और भी अच्छा बना देता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह लहसुन ज्योतिषीय रूप में भी बहुत महत्व वाला होता है और इससे जुड़े उपाय जीवन में सकारात्मकता लाते हैं, सोए हुए भाग्य को जगाने का काम भी करते हैं। लहसुन से कई तरह के टोटके किए जा सकते हैं जिससे आपके जीवन में कोई दुख दूर हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं उन उपायों के बारे में।
वास्तुशास्त्र के अनुसार लहसुन न सिर्फ नजर दोष दूर करने के लिए कारगर है, बल्कि इसका टोटका मालम माल भी बना सकता है। इसके लिए आपको अपने पर्स में लहसुन की एक काली कली जो कि रखनी ही चाहिए। ये उपाय आपको शनिवार के दिन करना होगा, इससे जेब हमेशा रुपयों से भरी रहेगी। यदि आपके हाथ में पैसे टिकते नहीं हैं तो इसके लिए घर दुकान में जो भी तिजोरी रखी है उसमें एक लहसुन को कपड़े में लपेट कर रख दीजिएगा, इससे धन टिका रहेगा। जिन लोगों को रात में डरावने सपने आते हैं उन्हें रात को सोते समय अपने तकियों के नीचे लहसुन की दो या तीन कलियां रखनी चाहिए। आप सुबह उठकर इन लहसुन को किसी चौराहे में फेंक दीजिएगा, इससे समस्याएं दूर हो जाएगी। यदि बच्चे बार-बार बीमार पड़ते हैं तो सात लहसुन को उनके शरीर से उतारकर पांच लाल साबुत मिर्च के साथ जला दीजिएगा। इससे नजर दोष से छुटकारा मिलेगा और बीमारियां भी दूर हो जाएगी। अगर बिजनेस में आर्थिक परेशानियों की आ रही है तो लहसुन का यह टोटका आपके लिए बहुत ही खास है। शनिवार के दिन दुकान या फिर फैक्ट्री के मुख्य द्वार पर पांच लहसुन की कलियों को किसी लाल कपड़े में बांध कर लटका दीजिएगा। इस टोटके से व्यापार में आ रही बाधा जो कि दूर हो जाएगी। सुख शांति के लिए भी लहसुन का टोटका खास माना जाता है। इसके लिए शनिवार के दिन एक डंडी में लहसुन की सात कलियों को फंसाकर घर के आंगन या फिर छत पर रख दीजिएगा। ऐसा करने से नजर दोष दूर होता है, साथ ही धन की समस्या का भी समाधान निकलता है। तो ये थे कुछ उपाय जिनसे कि आप अपने जीवन में जो भी प्रॉब्लम आ रही है या फिर सोए हुए भाग्य को जगाने के लिए आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में बताई गई जानकारी जो कि ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लीजिएगा। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं, इनका उपयोग भी करते हैं तो इससे पहले अपने नज़दीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करेगा। आप चाहे तो trending rashifal से भी संपर्क कर सकते हैं। कुंडली और इसमें मामूली सा बदलाव हो सकता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।